हेलो बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Doubtnut पर। जैसा कि आप जानते हैं कि आपका 2024 NEET के एग्ज़ाम का एनएमसी द्वारा syllabus रिलीज़ किया जा चुका है, जिसके कई सारे वीडियोस ऑलरेडी यूट्यूब पर कई सारे टीचर्स ने ऑलरेडी बना दिए हैं। स्पेसिफिकली हिंदी मीडियम के लिए बनाने के लिए मैंने ये बनाया था। सो, आप ये भी जानते हैं कि एग्ज़ाम जो है वो कौन कंडक्ट कराता है, एनटीए जो एक बॉडी है जो एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है, और syllabus कौन रिलीज़ करता है, एनएमसी। तो ये एनएमसी की वेबसाइट है, इस पर जब आप जाते हैं तो आप यहाँ पर डाउनलोड कर सकते हैं जो neet 2024 का जो syllabus है। हमने syllabus डाउनलोड किया और कुछ इस तरीके से syllabus रिलीज़ किया गया था 2024 का। तो इसमें जब आप जाएंगे तो आप यहाँ पर केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायो तीनों सब्जेक्ट के आपको चैप्टर पता लग जाएंगे, syllabus टोटली यहाँ पर पता लग जाता है। ठीक है, अब यहाँ पर बात करते हैं दोस्त कि मैक्सिमम बच्चों को कंफ्यूजन हो रहा है कि सर कौन सा चैप्टर हटा है, क्या है, किस तरीके से है। तो देखिए, हम यहाँ पर जब बात करते हैं कि कौन से अध्याय हैं, कौन से चैप्टर जो हैं जो टोटली हट चुके हैं, पहले तो हम उनकी बात कर लेते हैं। ठीक है, सो क्लास इलेवेंथ की अगर हम बात करते हैं तो क्लास इलेवेंथ में हमारे जो चैप्टर यहाँ से बिल्कुल हट चुके हैं, जिनको अभी पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। सीधी सी बात बोलते हैं कि अभी इनको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, लास्ट में जैसे ही आपका syllabus ओवर हो जाएगा, है ना, तो थोड़ा बहुत इनको समरी वाइज इनको हम पढ़ सकते हैं। पाचन और अवशोषण ये टोटली हट चुका है। पौधों में परिवहन, ट्रांसपोर्ट एंड प्लांट्स, ये हट चुका है। खनिज पोषण, मिनरल न्यूट्रिशन, ये भी हट चुका है। ठीक है, सो इन चैप्टर्स को अभी इस समय जब आपका जो चीज है उसको पहले पढ़ना है, जो syllabus दिया गया है उसको पहले पढ़ना है, बाद में इसको आप बाद में देख सकते हैं, है ना। कोशिश ये करेंगे कि इनको हम पढ़ेंगे लेकिन लास्ट में, ठीक है। और क्लास ट्वेल्थ में है जीवों में जनन, खाद्य उत्पादन में वृद्धि की कार्यनीति और पर्यावरण के मुद्दे, environmental issues, strategies for enhancement in food production और जीवों में जनन यानी रिप्रोडक्शन इन ऑर्गेनिज्म। ये वो तीन चैप्टर हैं जो क्लास ट्वेल्थ से टोटली हट चुके हैं। ये वो तीन चैप्टर हैं जो क्लास इलेवन से हट चुके हैं। अब बात आ रही है ये जो चैप्टर्स जो हैं, ठीक है, ये न्यू एनसीईआरटी और ओल्ड एनसीईआरटी में बड़ा कंफ्यूजन हो रहा है बच्चों को। देखिए, तो ये मान के चल लीजिएगा जो हमारी जो न्यू एनसीईआरटी है उसी न्यू एनसीईआरटी पर ही बेस्ड आपका टोटल syllabus दिया गया है। यानी अगर हम बात करें तो ऑलमोस्ट 99% syllabus जो है वो किस पर बेस्ड है, न्यू एनसीईआरटी पर बेस्ड है। लेकिन फिर भी जो एनएमसी ने जो syllabus रिलीज किया है उसमें कुछ कुछ पॉइंट्स ऐसे हैं जो आपको बताएंगे कि हाँ, पुरानी एनसीईआरटी से भी कुछ थोड़े बहुत पार्ट हमें मिलते जुलते मिलेंगे जो हमें ऐड ऑन किए गए हैं, जो बड़ा कंफ्यूज्ड कर रहे हैं बच्चों को। तो वो अभी हम कंफ्यूजन वाले पार्ट भी देख लेंगे। पहली चीज आपको ये चीज क्लियर हो गई है क्या कि आपके syllabus में से ये तीन चैप्टर इलेवेंथ के हट चुके हैं, ये तीन चैप्टर ट्वेल्थ के टोटली हट चुके हैं जो न्यू एनसीईआरटी में आपके दिए हुए हैं। ठीक है, अब कौन से वो चीजें हैं जो बड़ा कंफ्यूज कर रही हैं उनको हम देख लेते हैं। लेकिन उनको देखने से पहले मैं आपको एक चीज बता देता हूं, स्पेसिफिकली हिंदी मीडियम के बच्चों के लिए उड़ान बैच जो टोटली आ चुका है आपके यहां पर। कौन सा बैच? उड़ान बैच। ठीक है, अब ये जो उड़ान बैच जो है ये फिफ्टींथ अक्टूबर से स्टार्ट होने वाला है। इस बैच में टोटल लाइव क्लासेस होंगी। ये वो टीचर हैं जो पढ़ाएंगे, जिसमें मैं और विक, विक्रम सर हैं, कामेश सर हैं, पालीवाल सर हैं, योगेश सर हैं और विपिन सर हैं। ये आपको पढ़ाएंगे इस बैचेस में। टोटली ये कैसा बैच होएगा, लाइव बैच होएगा, सारी क्लासेस इसमें लाइव होएंगी, ठीक है जी। एनसीईआरटी संपूर्ण आपको दी जाएगी, आपको NEET पैटर्न पर बेस्ड आपके मॉक टेस्ट होएंगे, प्रैक्टिस के लिए आपको क्वेश्चंस दिए जाएंगे और साथ-साथ आपको माइंड मैप्स भी दिए जाएंगे इन इस आपके इस कोर्स में, उड़ान बैच में, जिसकी अगर हम प्राइस देखें तो सबसे ज़्यादा अफोर्डेबल प्राइस पर ये रिलीज़ किया गया है ये वाला बैच, जिसकी प्राइस जो है मात्र दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे है। तो ऑलमोस्ट आपके पास सात महीने बचे और इन सात महीने में हमें ज़बरदस्त प्रिपरेशन करनी है, तो आप जुड़ सकते हैं इस बैच से। लिमिटेड टाइम के लिए है, सिर्फ फिफ्टींथ अक्टूबर तक आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं या आरंभ बैच जो है, आरंभ नाम सॉरी उड़ान बैच जो है आप उसको यूज में ले सकते हैं कोड के लिए, ठीक है जी। <laughs> आरंभ इन द मींस क्योंकि अभी आरंभ बैच चल रहा है, ठीक है। चलिए, सो इस बैच का नाम है उड़ान बैच। आगे बढ़ते हैं, वो चीजें जो बहुत कंफ्यूज कर रही हैं आपको सिलेबस को लेकर, तो आइए एक बार देख लेते हैं कौन-कौन सी चीजें हैं। देखिए, सबसे पहले यहां पर बात कर लेते हैं जो येलो कलर में आपको दिखाई दे रहे होंगे और एक व्हाइट कलर में मैं लेकर आया हूं। येलो कलर में वो चीजें जो हमारी न्यू एनसीईआरटी में नहीं है, व्हाइट कलर में वो चीजें जो हमारी एनसीईआरटी में है, ठीक है। अब व्हाइट कलर में ये जो चीजें जो लिखी हुई है ये हमारी न्यू एनसीईआरटी में है तो सही, लेकिन इसको एनएमसी ने जो सिलेबस रिलीज किया है उसमें नहीं है। जैसे प्राणी ऊतक, आप चैप्टर पढ़ते हैं कौन सा, प्राणियों में संरचनात्मक संगठन, आप उसको न्यू एनसीईआरटी में जब उठाकर देखेंगे तो आपको वहां पर बिल्कुल भी प्राणी ऊतक वहां पर नहीं दिए हुए हैं, ना संयोजी ऊतक, ना एपिथेलियल टिश्यू उपकला ऊतक, ना आपका आ, आ, पेशी ऊतक, ना तंत्रिका ऊतक, ये नहीं दे रखे हैं ना, ये टिश्यूज नहीं दे रखे। फिर भी हमें इनको पढ़ना है। ये न्यू एनसीईआरटी में नहीं है, ध्यान से सुनिएगा, ये न्यू एनसीईआरटी में नहीं है, लेकिन फिर भी हमें इन्हें पढ़ना है। क्यों? क्योंकि जब हम मानव शारीरिकी पढ़ेंगे तो वहां पर मिल जाएंगे आपके, ठीक है। जैसे तंत्रिका ऊतक है, है ना, वो नहीं है, नहीं है आपके उस चैप्टर में नहीं है, लेकिन उसका पूरा एक चैप्टर है, है ना। प्राणियों में संरचनात्मक संगठन में तंत्रिका ऊतक नहीं है, लेकिन पूरा चैप्टर है। संयोजी ऊतक नहीं है, लेकिन उसका पूरा चैप्टर है, परिसंचरण तंत्र में आ जाता है। समझ रहे हैं इस चीज को? तो आपको पढ़ना पड़ेगा, प्राणी ऊतक पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है जी। प्राणियों में संरचनात्मक संगठन में जो चैप्टर जो आपका दिया हुआ है प्राणियों में संरचनात्मक संगठन, उसमें मेंढक पूरा का पूरा, सिर्फ और सिर्फ मेंढक दिया हुआ है, तो ये न्यू एनसीईआरटी में है और आपको ये पूरा का पूरा पढ़ना है, ठीक है जी। अब बात कर रखे हैं वहां पर एनएमसी ने जो सिलेबस रिलीज किया था उसमें इस तरीके से लिखा हुआ है, कीट लिखा हुआ है, बस कीट लिखा हुआ है। अब वो कीट के आगे लिखना चाह रहे थे, भूल गए, लिखते लिखते सो गए, क्या हुआ ये पता नहीं है, लेकिन वहां पर कीट लिखा हुआ और कीट के आगे ब्रैकेट में ना मेंढक लिख दिया, फ्रॉग लिख दिया है। तो कीट एक्चुअली यहां पर कीट कौन है? कॉकरोच है, जो न्यू एनसीईआरटी में नहीं है, नई एनसीईआरटी में नहीं है, फिर भी हमें पढ़ना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि हल्का सा हिंट दे दिया कि भैया कीट, कीट मींस कॉकरोच, और कॉकरोच है कीट जो हमें पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। डेंगू और चिकनगुनिया ये हमारी न्यू एनसीईआरटी में नहीं है, ठीक है जी। मानव स्वास्थ्य और रोग में, रोग जो बहुत सारे रोग दे रखे हैं उसमें ये दोनों नहीं है, लेकिन ये एनएमसी के जो सिलेबस रिलीज हुआ है उसमें ऐड ऑन किया गया है, यानी ये पढ़ना है, यानी ये पढ़ना सब कुछ है। बस ये बता रहा हूं कि कुछ कुछ चीजें जो ऐड ऑन की गई हैं जो न्यू एनसीईआरटी में नहीं है, जैसे ये वाला न्यू एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन आपने पढ़ना है, ये वाला न्यू एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन आपने पढ़ना है, ये वाला न्यू एनसीईआरटी में नहीं है लेकिन आपने पढ़ना है। आरएनए हस्तक्षेप, जिसको हम आरएनए इंटरफेरेंस टेक्निक बोलते हैं, ये हमारी न्यू एनसीईआरटी में है, ये हमारी न्यू एनसीईआरटी में है, लेकिन एनएमसी की सिलेबस में नहीं है। समझ रहे? तो ये बड़ा घोचपोच सा हो गया था मामला, इसी चीज को क्लियर करने के लिए कि मेरे भाई ये सब कुछ पढ़ना है, पढ़ना ये सब कुछ है। अब इसमें से कुछ चीजें एनएमसी के सिलेबस में नहीं है लेकिन न्यू एनसीईआरटी में, कुछ चीजें न्यू एनसीईआरटी में नहीं है एनएमसी के सिलेबस में है। बस वही चीज आपको समझनी है। तो अगर मोटा मोटा देखें तो दोस्त ये सब कुछ पढ़ना पड़ेगा, ये जो लिखा हुआ ये सारा पढ़ना पड़ेगा, ठीक है जी, डन। ये वाला ये जूलॉजी का पोर्शन हो गया। अब बात करते हैं बॉटनी की। बॉटनी में हमारी जो न्यू एनसीईआरटी जो है, है ना, उसमें सिर्फ ये वाला पार्ट दे रखा है, ये नहीं दे रखे हैं आपके, लेकिन एनएमसी ने जो सिलेबस रिलीज किया उसमें ये एड ऑन किए गए हैं, ये सारे के सारे कुल एड ऑन किए गए हैं, ये न्यू एनसीईआरटी में नहीं है। तो कुल मिलाकर फिर वही बोलूंगा कि ये सब कुछ पढ़ना पड़ेगा। बस कंफ्यूजन बच्चों को थोड़ा सा इस बात का हो रहा है कि सर क्या पढ़ना पड़ेगा क्या नहीं पढ़ना पड़ेगा। तो दोस्त इसको चाहे न्यू एनसीईआरटी में मान ले ना मान, एनएमसी के सिलेबस में मान लो मत मानो, ये सब कुछ पढ़ना पड़ेगा, ये वाली चीजें जो यहां पर लिखी हुई है। तो यही मैक्सिमम बच्चों को कंफ्यूज कर रहा था। बाकी सारा का सारा सिलेबस आपको नई एनसीईआरटी से पढ़ना है, इसके अलावा सारा का सारा नई एनसीईआरटी आपको पूरी कवर करनी है, क्योंकि 99% मैंने आपको बोला था जो सिलेबस जो रिलीज किया है एनएमसी ने 99% न्यू एनसीईआरटी है। कुछ चीजें जो एड ऑन की गई हैं, जैसे ये वाला एड ऑन किया गया है, ये एड ऑन किया गया है, डन, ये आपको ऐड किया गया है, ये आपको पढ़ना है। क्लियर है? सो I hope आपको ये चीज क्लियर आउट हो गई होगी कि क्या नहीं पढ़ना। वो छह चैप्टर, ग्यारहवीं के तीन, बारहवीं के तीन, वो अभी नहीं पढ़ने हैं। जब आप जहां पर भी पढ़ रहे हैं वहां पर सिलेबस कवर हो जाए, उसके बाद में हो सकता है आपके टीचर्स उसको कवर करा दें, वो जो सिक्स चैप्टर है मे भी ना कवर कराएं। It's totally depend upon the teacher और ऑर्गेनाइजेशन की कवर कराना है कि नहीं कवर कराना, वो उन पर डिपेंड करता है। हम कवर करेंगे, लास्ट में कवर करेंगे, हल्का फुल्का वहां पर चीजों को पढ़ेंगे। ठीक है जी, डन। सो, ये सेशन इतना ही था, छोटा सा सेशन था ताकि आपको ये चीज क्लियर आउट हो जाए। बाकी बने रहिएगा Doubtnut के साथ। धन्यवाद, टेक केयर।